Hello everyone and welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। आज के इस एपिसोड में हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं IRFC के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं। अब देखो, थोड़ा सा चुभेगी ये वीडियो आपको, स्पेशली वो जिनको ये स्टॉक बहुत पसंद था एक समय के अंदर। तो एक बार को हम रिकमेंड करेंगे कि आखिरी तक वीडियो आप लोग ज़रूर देखिएगा, उसी के बाद यहाँ पे आप लोग कुछ कमेंट करिएगा, ये लिखने से पहले कि हमें कुछ आता नहीं है और एनालिसिस हम गलत कर रहे हैं। अब थोड़ा सा यहाँ पे अगर देखो करंट कंडीशन आप लोग समझने की कोशिश करना। अब वैसे एक डिस्क्लेमर पर्पस भी हम आपको दे दें कि ये किसी भी तरह की बाइंग और सेलिंग रिकमेंडेशन नहीं है, हम अपना ओपिनियन यहाँ पे आपके साथ शेयर कर रहे हैं। ओपिनियन यहाँ पे मेरा फॉर्म कैसे होता है वो भी आप लोग समझो। अब यहाँ पे देखो कल इलेक्शन के रिजल्ट आ गए, यहाँ पे बीजेपी अराउंड हमारी अकेले 242 के आसपास सीट्स थी या 240 सीट्स थी, जितनी भी थी 240 के अराउंड थी। और टोटल एनडीए की सीट अगर देखी जाए, कोएलिशन में अगर देखी जाए, तो वो हमारी 294 के आसपास पहुंच रही है। अब इसमें है क्या कि बीजेपी के अलावा दो और इसमें मेजर यहाँ पे पार्टीज हैं। एक यहाँ पे नायडू साहब की, जो यहाँ पे हमारा एपी के अंदर सीएम है अभी, और उसके बाद यहाँ पे नीतीश कुमार की। अब ये दोनों अगर आते हैं तो ये कोई ना कोई मिनिस्ट्रीज भी ज़रूर मांगेंगे, क्योंकि उसके बिना यहाँ पे इनका कोलिशन होगा नहीं। तो इसमें होता क्या है कि मिनिस्ट्रीज दूसरों के हाथ में जा सकती है और दूसरे पार्टीज के हाथ में जाती है तो बजट कंटिन्यू करेगा कि नहीं, सेम पॉलिसीज कंटिन्यू करेंगे कि नहीं, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन होता है मार्केट के अंदर। और इसीलिए ये सारे स्टॉक्स जो हैं, जो गवर्नमेंट से डायरेक्टली एक तरह से कह सकते हो कि रेवेन्यू लेके आते हैं और गवर्नमेंट डिपेंडेंट होते हैं। मतलब अगर आज गवर्नमेंट कहती है कि रेलवे पटरी और नहीं डाली जाएंगी यहाँ पे और नहीं बिछाई जाएंगी, तो उसके बाद होगा क्या कि यहाँ पे बजट कम हो गया, अब इन कंपनीज को ऑर्डर कम मिलेगा, तो वो थोड़ा सा एक कह सकते हो कि प्रॉब्लम हो सकता है। दूसरी चीज़ यहाँ पे रेलवे सेक्टर की बात कर रहे हैं, ऑल्दो यहाँ पे ये रेलवे को फाइनेंस करती है, बट ओवरऑल अगर रेलवे पूरा बढ़ेगा ही नहीं तो ये फाइनेंस किसको करेगी, ये भी एक बात होती है। तो इसलिए रेलवे कंपनीज की हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं। अब मान लो किसी भी आप लोग इरकॉन वगैरह को देख रहे हो या आरवीएनएल को देख रहे हो, अब कहोगे कि इनकी ऑर्डर बुक तो 3000-4000 करोड़ की पहले से पड़ी है, लेकिन हम आपको पहले भी बताए हैं कि जब आप लोग गवर्नमेंट कंपनीज देख रहे हो तो ये जरूर देखना कि रेवेन्यू कितना आ रहा है। ऑर्डर बुक आ रही है वो अच्छी बात है, बट ऑर्डर बुक आपका एक तरह से कह सकते हो ब्लड नहीं है वो। ऑर्डर बुक कभी भी कैंसिल हो सकती है, कभी भी हटाई जा सकती है। ऐसा नहीं है कि एक बार ऑर्डर मिल गया तो अब तो ऑर्डर दे के ही रहेगी गवर्नमेंट, ऐसा नहीं है। ऑर्डर बुक कैंसिल भी हो जाती है। तो इसलिए अभी के लिए थोड़ा सा अगर देखा जाए तो मार्केट एक डाउट के माहौल में रहेगी। दूसरी चीज़, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, अगर इस कंपनी को आप लोग फंडामेंटली चेक करोगे तो फंडामेंटली कंपनी की वैल्यूएशन इस समय कंपैरेटिवली काफ़ी ज़्यादा है। अगर यहाँ पे प्रॉफिट ग्रोथ देखोगे तो यहाँ पे 1.18% की है और स्टॉक की पी आज 33 के पी पे है। मतलब अर्निंग्स ग्रोथ कंपनी की आई नहीं है, कंपनी ने प्रॉफिट बुक करके यहाँ पे या कह सकते हो प्रॉफिट अर्न करके यहाँ पे हम लोग को दिखाया नहीं है, और इन्वेस्टर्स यहाँ पे पागल होके पहले ही कंपनी को इस हाइट पे पहुंचा दिए। मतलब समझो कि अर्निंग्स यहीं की यही है और प्राइस बढ़ते हुए ऊपर चली गई है। तो एक तरह से ये वैल्यूएशन गैप क्रिएट करता है, बेयर्स को एक मौका मिल जाता है कि भाई जो कंपनी अर्न कर रही है उस हिसाब से कंपनी की प्राइस नहीं है, ये उस हिसाब से बहुत ज़्यादा है, तो ठेला भी ऊपर से उसी रफ्तार से जाता है। तो मतलब अगर पिटती है कंपनी तो ज़्यादा पिटेगी compare to other stocks. PSUs के साथ ओवरऑल यही सीन है, डिफेंस की बात की जाए, रेलवेज की बात की जाए, रिन्यूएबल सेक्टर की बात की जाए, तो ये सारे सेक्टर अभी थोड़ा सा ओवर वैल्यूड नजर आ रही है। ऑल्दो ये सारी चीज़ हम लोग काफ़ी पहले से डिस्कस कर रहे थे, लेकिन उस समय क्योंकि रैली थी तो यहाँ पे थोड़ा बहुत उस चीज़ों का असर कम पड़ रहा था, मतलब मेरे बातों का असर कम पड़ रहा था। अभी के लिए फिलहाल अगर यहाँ पे आप लोग अर्निंग्स ग्रोथ भी देखो या सेल्स ग्रोथ भी अगर देखो तो यहाँ पे 2020 से कोई सिग्निफिकेंट ग्रोथ नहीं आई है। अब कंपनी अगर खुद इतना ज़्यादा पैसा नहीं कमा रही है तो इन्वे-, अपने इन्वेस्टर्स को कहाँ से पैसा कमा के देगी, और उस हिसाब से वहाँ पे प्राइस जस्टिफाइड नहीं हो पाएगी। तो यहाँ पे फिलहाल अगर देखा जाए तो ये आप लोग जो 23-13 का आपको प्रॉफिट ग्रोथ देखने के लिए मिल रहा है, ये आपका 91 और 404% की ग्रोथ, प्राइस ग्रोथ को सस्टेन नहीं कर सकता है। मतलब थ्योरेटिकली बोल-, बोला ये जाता है कि जितनी आपकी अर्निंग्स ग्रोथ मिल रही उतनी ज़्यादा आपको प्राइस ग्रोथ मिलनी चाहिए। अगर कोई भी चीज़ डिविएट होती है तो वो हमेशा वैल्यूएशन गैप क्रिएट करती है। अगर प्राइस अर्निंग से ज़्यादा ग्रो कर गई तो कंपनी ओवर वैल्यूड हो गई, अर्निंग्स प्राइस से ज़्यादा ग्रो कर गई तो कंपनी अंडर वैल्यूड हो गई। इस कह सकते हो मेथड को आप लोगों को बहुत ही बेसिकली आपको याद रखना चाहिए। और ऑन रिपीट हम आपको ये हर बार बता रहे थे कि अर्निंग्स ग्रोथ बढ़ रही है, अर्निंग्स ग्रोथ बढ़ रही है, सॉरी अर्निंग्स ग्रोथ कम हो रही है, उसकी जो इंक्रीमेंट की स्पीड है वो कम हो रही है, प्राइस ग्रोथ काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रही है। और आपको हम ऑन रिपीट हमेशा बता देते हैं कि यहाँ पे ये सारी चीज़ें एट द एंड मायने रखती हैं। तो अभी के लिए अगर देखा जाए तो वो अब रिफ्लेक्ट होने लगी है। मार्केट तो को बस एक बहाना चाहिए, अब इलेक्शन का बहाना लेके यहाँ पे थोड़ा बहुत देखा जाए तो डाउन साइड हम लोग को देखने के लिए मिल सकता है। अभी के लिए प्रमोटर्स की अगर बात की जाए तो प्रमोटर्स की होल्डिंग अगर देखोगे तो 86% पे, एफ आई की होल्डिंग यहाँ पे देखो थोड़ी सी बड़ी है, डी आई की होल्डिंग यहाँ पे खत्म होते नजर आ रही है। अब यहाँ पे खास बात और देखना, अब आप लोग न्यूज़ चैनल पे जाओगे, टीवी न्यूज़ चैनल पे जाओगे, या आप लोग अगर बात सुनोगे हमारे आ, क्या कहते हैं कुछ जो एनालिस्ट होते हैं ईटी मनी और ईटी मार्केट्स इन सब पे, तो वहाँ पे अभी भी कुछ लोग कहेंगे कि आप लोग पीएसयूज अभी यहाँ पे बाय कर सकते हो। बट अल्टीमेटली हो सकता है कि उनकी कुछ यहाँ पे और अपना कह सकते हो प्रोपेगेंडा हो, हो सकता है उनको खुद को अपनी पोजीशन एग्जिट करनी हो। तो इस समय पे कृपया करके दूसरों की बात इतनी ज़्यादा ना सुने मार्केट में। अभी आपकी कंपनी की अर्निंग्स और प्राइस क्या बोल रही है सिर्फ उसकी बात सुने, तो थोड़ा सा हम कहेंगे कि आप लोग को बचने की चांसेस यहाँ पे ज़्यादा है। अभी के लिए यहाँ पे IRFC की बात की जाए तो IRFC यहाँ पे अभी देखोगे तो एक सपोर्ट यहाँ पे प्रोवाइड कर रही है। 50 एमए के आसपास भी अगर देखोगे तो कंपनी हम लोग यहाँ पे सपोर्ट ली है, लेकिन एक तरह से देखा जाए तो लास्ट टू थ्री डेज से यहाँ से लगातार हम लोग को सेलिंग देखने के लिए मिल रही है। अब यहाँ से एक दो दिन हमें लगता है कि शायद अगर कंसोलिडेट करना होगा तो और करेगी, लेकिन अगर फिर से यहाँ पे अगर 50 एमए के नीचे जाने की चेष्टा करती है, कंपनी नीचे चली जाती है, क्लोजिंग दे देती है, तो नेक्स्ट टारगेट आपको जो मिलेगा वो 120 वाले लेवल्स के आपको देखने के लिए मिल सकते हैं। और ये वाले लेवल्स भी ब्रेक हुए तो यहाँ पे डाउन साइड काफ़ी आपको अच्छा खासा देखने के लिए मिल सकता है, अनलेस एंड अनटिल कंपनी यहाँ पे फिर से अपने प्रॉपर वैल्यूएशन पे ना आ जाए, क्योंकि इस हिसाब से जिस हिसाब से कंपनी की अर्निंग्स आई है उस हिसाब से प्राइस नहीं बढ़ी है, कंपेरेटिवली बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ी है। तो वो एक थोड़ा सा कह सकते हो फैक्टर है जो आपको यहाँ पे देखना पड़ेगा। और थोड़ा सा अभी के लिए हमें लगता है कि Sideways to down side market यहाँ पे जा सकती है। अप साइड के चांसेस कम लग रहे हैं, अगर अप साइड की जाना होगा तो कंसोलिडेट करके आराम से मौका देगी। लेकिन फिर से वही चीज़ है, अगर यहाँ पे आप लोग बाय करने का डिसीजन लेते हो तो कंपनी की अर्निंग्स एक बार ज़रूर देखना, और अगर फिर भी ब्लाइंडली बाय बाय करने का मन है तो हम कहेंगे स्टॉप लॉस थोड़ा सा स्ट्रिक्ट लेना। इस मार्केट में 10% से ज़्यादा स्टॉप लॉस लेना हमें लगता है थोड़ी सी बेवकूफ़ी होगी, तो उस चीज़ को भी आप लोग याद रखना। फिलहाल अभी इसी के साथ चलेंगे, होपफुली वीडियो आपकी हेल्प की होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन वाली नोटिफिकेशन बटन ज़रूर दबाना। Okay bye.